तो हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले KOL vs GT के बीच की मैच की 10 नहीं 11 ड्रीम इलेवन के विनिंग टीम्स में आपको दिखाने वाला हूँ। एक, एक टीम एक्स्ट्रा आपको देने वाला हूँ। तो जैसे कि आप सबको पता है कि कल डबल हेडर है दोस्तों, तो दूसरा भी वीडियो आपको जल्दी मिलने वाला है। तो जैसे कि सबसे पहले मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है। पहली मैच पर हमें क्लिक कर लेनी Kolkata Knight Riders versus Gujarat Titans के बीच। नीचे आपको क्रिएट टीम का ऑप्शन भी मिलता है, आपको my team पर भी क्लिक करके क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है और उस पर इनफैक्ट यहाँ पर जाके टीम बनाना थोड़ा ज़्यादा आसान होता है। और देख सकते हैं मैं ऑलरेडी ग्यारह टीम्स यहाँ पर बना के रख चुका हूँ। तो मैं my team पर जाके एक एक करके सभी टीमें आपको किस तरह से बनाई है वो प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को लंबा नहीं खींचते और my team पर क्लिक करके एक एक करके सभी टीमें देख लेते हैं। ऑफकोर्स दोस्तों शुरुआत की ही पहली ही टीम देख सकते हैं आपने, काफ़ी ज़बरदस्त बनी है। रिद्धिमान शाह को विकेट कीपिंग में लूँगा। इसके बाद मेरे पास छः बल्लेबाज है जी हाँ दोस्तों छः। डेविड मिलर है, जेसन रॉय है, नीतीश राणा है, वेंकटेश अय्यर है, रिंकू सिंह है, शुभमन गिल है। तो इस तरह से छः बल्लेबाजों को साथ में लेकर शायद ही कोई टीम बनाएगा, पर लेकिन मैं बना रहा हूँ दोस्तों। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर मेरे पास आंद्रे रसेल और हार्दिक पांड्या जो बेस्ट ऑलराउंडर्स है ये भी नहीं छूटे, तो इसी वजह से टीम काफ़ी मजबूत बनने वाली, काफ़ी ज़बरदस्त बनने वाली। इसके बाद भी मेरे पास रशीद खान और वरुण चक्रवर्ती जैसे दो ज़बरदस्त गेंदबाज भी आ चुके हैं। तो कुल मिला के सबसे मेरी ज़बरदस्त टीम ये बनी है दोस्तों। ऑफकोर्स इस टीम का कैप्टन अगर देखेंगे तो शुभमन गिल ओपनिंग के लिए आते हैं, वेंकटेश अय्यर भी टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं। तो इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, जैसे कि वेंकटेश अय्यर को कैप्टन और शुभमन गिल को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। लेकिन मैं गिल को कैप्टन बनाऊंगा, मुझे लगता है गिल ज़्यादा बेटर रहेंगे अगर आ, कैप्टन की बात करनी है तो। तो दोस्तों ऑफकोर्स इतनी अच्छी टीम बनी है तो ऑफकोर्स ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग, किसी भी लीग के लिए यूज़ करना कोई नुकसान दे नहीं रहेगा, फ़ायदेमंद ही रहेगा। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं दोस्तों और दूसरी टीम दिखा देता हूँ। दूसरी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर फिर से रिद्धिमान शाह को लूँगा। मोस्टली मैं रिद्धिमान शाह को ज़्यादा कंसिडर करूँगा। इसके बाद जेसन रॉय, नीतीश राणा, वेंकटेश अय्यर, शुभमन गिल, चारों को ही लूँगा। यहाँ पर मैंने रिंकू सिंह को ड्रॉप कर दिया है और इसके अलावा यहाँ पर आंद्रे रसेल, विजय शंकर को पिछले टीम में नहीं ले पाया था, उनका ले लूँगा। हार्दिक पांड्या को भी ले ले रहा हूँ। इसके बाद मोहम्मद शमी को पिछले टीम में नहीं ले पाया था, इनको भी ले लूँगा। राशिद खान तो और वरुण चक्रवर्ती तो है ही मेरे पास, पिछले भी टीम में थे और इस टीम में भी मेरे पास रहेंगे। लेकिन दोस्तों पिछली टीम में मैंने जेसन रॉय को कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाया था और ये भी तीनों मैचेस में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर चुके आए हैं, तो इनको भी कैप्टन बनाना फ़ायदेमंद रहेगा, तो इसीलिए इनको कैप्टन। और हार्दिक पांड्या भी पिछले दो मैचेस से काफ़ी बढ़िया ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। यहाँ पर भी आप चाहे तो उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, जेसन रॉय को वाइस कैप्टन और हार्दिक पांड्या को कैप्टन भी बना सकते हैं। लेकिन मैं आपको कहीं ना कहीं ज़रूर हार्दिक पांड्या को भी कैप्टन बना के दिखाने वाला हूँ, तो इसकी यहाँ पर मुझे ज़रूरत नहीं है, आप करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि हार्दिक पांड्या बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। यहाँ पर ग्रैंड लीग या बड़ी लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए इस टीम को भी आपको यूज़ करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। तीसरी टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई। यहाँ पर फिर से रिद्धिमान शाह को लूंगा, इसके बाद David Miller, Jason Roy, Nitish Rana, Venkatesh Iyer, Shubman Gill, पांच बल्लेबाजों को इस टीम में ले रहा हूँ जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों। और यहाँ पर बल्लेबाज ऐसे है दोस्तों, किसको छोड़े किसको रखे, काफ़ी मुश्किल फैसला है, तो इसलिए पहली टीम में मैंने छः बल्लेबाजों को आपको लिखे लेके दिखाया था। इसके बाद आंद्रे रसेल, विजय शंकर और हार्दिक पांड्या फिर से मेरे पास रहेंगे, लेकिन गेंदबाजी में मैंने यहाँ पर काफ़ी चेंजेस कर लिए। मोहित शर्मा और सुयश शर्मा दो अच्छे खासे गेंदबाज है, दोनों ने दोनों ने भी अभी तक काफ़ी इंप्रेस किया है दोस्तों, तो इसीलिए इनको भी कहीं ना कहीं टीम में लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है और आपको ये ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग भी करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को मैं इस टीम में लूंगा। इस टीम का कैप्टन मैंने नीतीश राणा को बनाया, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा इस सीरीज़ में उनका अभी तक। शुरुआत में काफ़ी ख़राब खेल रहे थे, लेकिन बाद में उन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस शुरुआत की है। इसके बाद आंद्रे रसेल को इस टीम में मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। हाँ, हालांकि आंद्रे रसेल जितना नाम है उतना परफॉर्म नहीं कर पा रहे, लेकिन गेंदबाजी में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हो रहा है, तो इसीलिए इनको भी वाइस कैप्टन या कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद रह सकता है। इस टीम को आ, फिर से कहूँगा उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, राणा को वाइस कैप्टन और रसेल को कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन नीतीश राणा ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। इस टीम को ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ। तीसरी टीम को क्लोज करते हैं, चौथी टीम देख लेते हैं दोस्तों। चौथी टीम में और भी अलग टीम बना रहा हूँ। यहाँ पर सिर्फ रिद्धिमान शाह को क्या एज विकेट कीपर ले रहा हूँ, लेकिन David Miller, Jason Roy, Venkatesh Iyer, Rinku Singh और शुभमन गिल, इन पांचों को ले रहा हूँ। यहाँ पर मैंने नीतीश राणा को ड्रॉप कर दिया है, इसकी वजह से मेरे पास चार ऑलराउंडर भी रहेंगे दोस्तों। यहाँ पर सुनील नरीन का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो पिछले चार मैचेस में कुछ भी खास नहीं रहा है, लेकिन फिर भी ये काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, हम सबको पता है, तो इसीलिए यहाँ पर उनको भी ले लूँगा, आंद्रे रसेल को भी लूँगा, हार्दिक पांड्या को भी लूँगा और डेविड विसे ने भी पिछले मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया था, तो इनको भी कहीं ना कहीं एक दो टीमों में लेना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इसके अलावा एक ही गेंदबाज रहेंगे तो वो है राशिद खान। इसके अलावा किसी और गेंदबाज को मैं नहीं ले सकता क्योंकि पांच बल्लेबाज चार ऑलराउंडर ऑलरेडी ले चुका हूँ, तो इसीलिए यहाँ पर इस तरह से भी टीम बनाई है तो काफ़ी ज़बरदस्त है। ये टीम के कैप्टन रहेंगे रिंकू सिंह और रिद्धिमान शाह वाइस कैप्टन रहेंगे। रिंकू सिंह भी काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है दोस्तों और हर मैच में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करते ही जा रहे हैं। इसके अलावा रिद्धिमान शाह का भी परफॉर्मेंस इतना बुरा नहीं है कि आप इनको कहीं पे भी कैप्टन या वाइस कैप्टन ना बनाएं। कुल मिला के मैं इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। एक अच्छी खासी टीम है, इस टीम को भी क्लोज करते हैं दोस्तों। पांचवी टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई। पांचवी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर फिर से रिद्धिमान शाह है, नीतीश राणा, वेंकटेश अय्यर, शुभमन गिल, तीन ही बल्लेबाज लूंगा, लेकिन इसी वजह से मेरे पास आंद्रे रसेल, विजय शंकर और हार्दिक पांड्या तीन ऑलराउंडर है। लेकिन गेंदबाजी में मैं इस बार चार गेंदबाजों के साथ जाऊंगा। मोहम्मद शमी को अभी तक नहीं ले पाया था, उनको ले लूंगा। राशिद खान, वरुण चक्रवर्ती और सुयश शर्मा, चारों के चारों बेस्ट गेंदबाज है दोस्तों, और चारों ने अभी तक सीरीज में अच्छा खासा ही परफॉर्मेंस किया है, तो इसीलिए इन चारों के साथ जाना काफ़ी फायदेमंद रह सकता है और साथ में इनको लेना थोड़ा मतलब मुश्किल है दोस्तों।
शायद ही कोई लेगा, तो इसीलिए यहाँ पर इन चारों को साथ में लूँगा, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त टीम है। आंद्रे रसेल को इस टीम का कैप्टन और विजय शंकर को इसकी टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा दोस्तों। हालांकि दोनों के दोनों ऑलराउंडर है, लेकिन विजय शंकर को सब्सटीट्यूट कर दिया जा रहा है, लेकिन गेंदबाजी भी नहीं दी जा रही, तो इसलिए ये बैटिंग तो ज़बरदस्त कर ही रहे। आंद्रे रसेल बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो इसलिए इनको कैप्टन डबल ऑप्शन मिलता है पॉइंट का, तो इसलिए कैप्टन और विजय शंकर सिर्फ बैटिंग करे तो इसलिए वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर तो, तो लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकती है ये भी जोड़ी। कुल मिला के इस टीम को भी ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना करें तो बेटर है, लेकिन अगर फिर भी आप करना चाहें तो कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर ये भी टीम अच्छी खासी है, इस टीम को भी क्लोज करता हूँ। छठी टीम किस तरह से बनाई है वो भी हम देख लेते हैं। छठी टीम की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पर मैं आखिरकार एन जगदीशन के साथ जा रहा हूँ। ये भी टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं दोस्तों, तो ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते, तो इसीलिए इनको भी लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इसके बाद David Miller, Jason Roy, Nitish Rana, Venkatesh Iyer, Shubman Gill और ए मनोहर ने पिछले दो मैचेस में, पिछले तीन मैचेस में से दो मैचेस में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है दोस्तों, तो इसीलिए इनको भी कहीं ना कहीं दो एक दो टीमों में कम से कम लेना काफ़ी फ़ायदेमंद रह सकता है और ये हमें ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। इसके अलावा आंद्रे रसेल और हार्दिक पांड्या दो ही ऑलराउंडर मैं लूँगा और इसके बाद उमेश यादव और एन अहमद, इनको अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, तो इनको भी ज़रूर यहाँ पर लूँगा। दोनों ने उमेश यादव का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा, लेकिन एक आध टीम में आप ज़रूर इनको रख सकते हैं। एन अहमद का परफॉर्मेंस पिछले दो तीन मैचेस में अच्छा खासा रहा है। इस टीम के कैप्टन मैं बनाने जा रहा हूँ डेविड मिलर को और वेंकटेश अय्यर को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। डेविड मिलर भी काफ़ी अच्छे बल्लेबाज है दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग कर रहे हैं, अच्छी सीरीज़ में अच्छे टच में लग रहे हैं, तो इसलिए कैप्टन और वेंकटेश अय्यर ऑलरेडी एक शतक लगा चुके हैं, तो इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, वेंकटेश अय्यर को कैप्टन और मिलर को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन मैं भी इसी तरह से रखूँगा। इस टीम को भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा। कुल मिला के ये भी टीम अच्छी खासी है, इसे भी क्लोज करते हैं और सातवीं टीम किस तरह से बना रहा हूँ ये भी आपको दिखा देता हूँ। सातवीं टीम की बात करूँ तो यहाँ पर ये भी काफ़ी खतरनाक टीम है दोस्तों। एन जगदीशन को ले रहा हूँ, फिर से David Miller, Jason Roy, Nitish Rana, Venkatesh Iyer, Shubman Gill और ए मनोहर। तो यहाँ पर पहली टीम में मैंने छः बल्लेबाज लिए थे, लेकिन उसमें ए मनोहर शामिल नहीं थे। यहाँ पर रिंकू सिंह शामिल नहीं है और ए मनोहर को उनके साथ ले रहा हूँ मैं, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि रिंकू सिंह से भी अच्छा परफॉर्मेंस ए मनोहर करे तो हमारे इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो सकता है, और रिंकू सिंह अगर अच्छा करते हैं तो उस टीम को ज़्यादा फायदा हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर अलग अलग ऑप्शन मैं आपको देता रहता हूँ। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन रही है दोस्तों। सिर्फ एक ही यहाँ पर कमजोरी नजर आ रही है कि मैं सिर्फ हार्दिक पांड्या को इस टीम में एज ऑलराउंडर ले रहा हूँ, ना ही आंद्रे रसेल को ले रहा हूँ, ना ही सुनील नरेन को ले रहा हूँ, किसी और को नहीं लूँगा। लेकिन गेंदबाजी इसकी वजह से काफ़ी मजबूत हो गई। रशीद खान, वरुण चक्रवर्ती और सुयश शर्मा तीनों ने अभी तक काफ़ी ज़्यादा विकेटें ली है दोस्तों, तो इसीलिए इन तीनों को साथ में लेना काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर मैं इस तरह से कर रहा हूँ। वरना अगर आप एक आध गेंदबाज कम करते हैं तो आप आंद्रे रसेल को भी यहाँ पर ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये भी थोड़ा रिस्क लेना चाहिए। इस तरह से भी टीम हो सकती है और अच्छी खासी टीम है दोस्तों, ज़रूर आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। रशीद खान को कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों, काफ़ी विकेटें निकाल रहे हैं ये भी अभी इस सीरीज़ में, तो इसीलिए इसके साथ साथ अगर बल्लेबाजी भी आती है तो इनको ये भी कुछ रन ज़रूर बना सकते हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बना सकते हैं। तो इसीलिए कैप्टन और जेसन रॉय को ऑलरेडी एक जगह पे कैप्टन बना चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं और आठवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। आठवीं टीम की बात करूँ तो रिद्धिमान साहा फिर से रहेंगे, लेकिन नीतीश राणा, वेंकटेश अय्यर, रिंकू सिंह, शुभमन गिल, ए मनोहर, पांच अलग और हटके गेंद बल्लेबाज रहने वाले। हाँ, काफ़ी रिस्क लेने जा रहा हूँ, जेसन रॉय को भी ड्रॉप कर रहा हूँ यहाँ पर मैं, थोड़ा ज़्यादा रिस्क है, लेकिन दोस्तों हो सकता है जेसन रॉय भी फेल हो जाए कल, तो इसीलिए यहाँ पर इस तरह से भी एक टीम बनाना जरूरी है। इसके बाद Andre Russell, David Wiese, Vijay Shankar, Hardik Pandya, फिर से चार ऑलराउंडर है जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको पॉइंट दे सकते हैं, डबल पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए इस, इस तरह से चार ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ। रशीद खान को भी इस टीम में जरूर रखूंगा। इसके बाद अगर बात करूँ तो हार्दिक पांड्या को जैसे कि आपको पहले बता चुका हूँ, पिछले दो तीन मैचेस में काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में लग रहे हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन और रिंकू सिंह को इस, इनके साथ वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों भी बढ़िया है दोस्तों, लेकिन कैप्टन इसलिए बना रहा हूँ हार्दिक पांड्या को कि बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं, बॉलिंग भी अच्छी कर सकते हैं और डबल पॉइंट दे सकते हैं, तो इसलिए कैप्टन बना रहा हूँ। रिंकू सिंह बैटिंग अच्छी कर सकते हैं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के ये भी टीम अच्छी खासी है। ऑफकोर्स इस टीम को ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के साथ साथ स्मॉल लीग के लिए भी यूज करने में मुझे कोई दिक्कत नजर नहीं आ रही। फिर भी आप यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं, ना करना चाहे तो ना कर सकते हैं, सोच समझ के कीजिएगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। नौवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई। नौवीं टीम में रिद्धिमान साहा और एन जगदीशन दोनों को साथ में ले रहा हूँ। हो सकता है दोस्तों कल दोनों के दोनों बढ़िया परफॉर्मेंस करें और हमारे एक भी टीम में अगर दोनों को साथ में ना लिया जाए तो हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है, तो इसीलिए इन दोनों को साथ में ले रहा हूँ। ये भी एक ऑप्शन चूज़ कर ले रहा हूँ। उसके बाद David Miller, Jason Roy, Venkatesh Iyer, Shubman Gill, ये भी चार अलग थोड़े बल्लेबाज ले रहा हूँ। उसके बाद आंद्रे रसेल, हार्दिक पांड्या फिर से रहेंगे, मोहम्मद शमी, राशिद खान, वरुण चक्रवर्ती। तो काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी भी मेरे पास है दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त बल्लेबाजी मेरे पास, कीपिंग में दो ऑप्शन है, तो ये भी टीम काफ़ी अलग और हटके है दोस्तों। इस टीम का कैप्टन वेंकटेश अय्यर को और जगदीशन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। जगदीशन ने लास्ट मैच में मेरे ख्याल से ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया था, उनतीस या मेरे ख्याल से रन बनाए थे, तो इसीलिए इनको भी अगर अगली मैच में फिर से अगर इनका कॉन्फिडेंस रहता है तो अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इन पर ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे, एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन इनको चूज़ नहीं करेंगे, तो इसीलिए यहाँ पर अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता, तो इसीलिए इनको मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। इस टीम को भी आपको ग्रैंड लीग या बड़ी बड़ी लीगों के साथ साथ स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चले नौवीं टीम को भी क्लोज करते हैं और इस टीम दसवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई है। दसवीं टीम की बात करूँ तो यहाँ पर फिर से रिद्धिमान साहा को ले रहा हूँ, जेसन रॉय, नीतीश राणा, शुभमन गिल, तीन ही बल्लेबाज रहेंगे, सुनील नरेन, वेंकटेश, माफ कीजिएगा विजय शंकर और हार्दिक पांड्या, इस तरह से तीन ऑलराउंडर रहेंगे। और यहाँ पर मैं और एक अलग मुंह खेल रहा हूँ, आंद्रे रसेल को ड्रॉप करके सुनील नरेन को ले रहा हूँ और काफ़ी कम लोग रहेंगे ऐसा करने वाले, लेकिन अगर कल सुनील नरेन सक्सेस हो जाते हैं, आंद्रे रसेल से भी ज़्यादा सक्सेस हो जाते हैं, तो आपको ये भी ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। यहाँ पर मोहम्मद शमी, मोहित शर्मा, वरुण चक्रवर्ती, सुयश शर्मा, चारों की चारों बेस्ट गेंदबाजों को फिर से यहाँ पर ले रहा हूँ दोस्तों, और यहाँ पर ये आपको काफ़ी ज़्यादा विकेटें निकाल के दे सकते हैं, तो इसीलिए ऐसा किया है।
इस टीम का कैप्टन वरुण चक्रवर्ती को बना रहा हूँ। कंसिस्टेंसी काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी पिछले चार तीन चार मैचेस की बात करूँ तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है। और इनके साथ मोहम्मद शमी की भी बात करूँ तो इनको भी काफ़ी मतलब अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। विकटें थोड़ी कम है लेकिन हो सकता है कल ये ज़्यादा विकटें ले, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। और अगर आप चाहें तो कैप वाइस कैप्टन चेंज भी करना चाहे तो कर सकते हैं, कैप्टन भी चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह से ही रखूँगा वरुण चक्रवर्ती को कैप्टन और शमी को वाइस कैप्टन। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी आपको ग्रैंड लीग के लिए ही यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें तो बेटर रहेगा, क्योंकि थोड़ी अलग और हटके टीम है, थोड़ी रिस्की भी है। इस टीम को भी क्लोज करता हूँ। और ग्यारहवीं टीम बोनस टीम है दोस्तों, ये टीम भी काफ़ी ज़बरदस्त है। रिद्धिमान शाह को फिर से ले रहा हूँ, David Miller, Jason Roy, Nitish Rana, Venkatesh Iyer, Shubman Gill, पांच बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। इसके अलावा इसके बावजूद मेरे पास तीन ऑलराउंडर है, आंद्रे रसेल, विजय शंकर, हार्दिक पांड्या। इसके अलावा भी मेरे पास एन अहमद भी है और सुयश शर्मा भी है। थोड़ी हटके गेंदबाजी है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर जो कैप्टन और वाइस कैप्टन है ना दोस्तों, शायद ही किसी ने ऐसे सोचे होंगे। सुयश शर्मा पिछले दो तीन मैचेस अगर आप देखेंगे जाके तो दो दो विकेट वो कम से कम ले ही रहे, तो इसीलिए इनको कैप्टन और विजय शंकर काफ़ी ज़बरदस्त हिटिंग करके बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बनाना। उल्टा करना चाहे तो फिर से उल्टा कर सकते हैं, सुयश शर्मा को वाइस कैप्टन और विजय शंकर को कैप्टन भी आप बना सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। तो I hope आपको मेरी सभी ग्यारह टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा दोस्तों। ऐसा नहीं कि आप इसी तरह से लगाइए दोस्तों, एक आध दो अगर चेंजेस आप करना चाहें तो कर भी सकते हैं, क्योंकि सभी के सभी अगर सेम टीम लगाते हैं तो ज़्यादा मतलब एक ही लोग बंदा जीत सकता है, ज़्यादा बंदे जीत नहीं सकते, तो इसीलिए एक आध चेंज आप करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं। तो I hope video ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और thank you.